कल शाम को और परसों अर्ली मॉर्निंग जब छठ के सेलिब्रेशन होंगे तो Dwarka ज़िले में 133 जगह पे छठ घाट बनाए गए हैं और कई हज़ारों में श्रद्धालु वहाँ पे आएंगे और छठ का पूजा करेंगे। इसको देखते हुए हमने काफ़ी एलेबरेट सिक्योरिटी अरेंजमेंट किया है। हम छठ घाटों पे अपने स्टाफ को भी डिप्लॉय कर रहे हैं। उसके अलावा सिविल में भी हम कुछ स्टाफ को डिप्लॉय कर रहे हैं जो नज़र रखेंगे। अलग अलग जगह पे मचान मोर्चे भी बनाए गए हैं ताकि स्टाफ उसमें डिप्लॉय हो। अपने डिस्ट्रिक्ट के स्टाफ के अलावा आउटसाइड फोर्स भी हमें प्रोवाइड किया जा रहा है हेडक्वार्टर्स की तरफ से, जिसको हम यूटिलाइज़ करके छठ में प्रॉपर सिक्योरिटी अरेंजमेंट लगा सकें। हमने रिसेंटली जितने भी Chhath Puja समिति हैं जो इन Chhath Puja कार्यक्रमों के ऑर्गेनाइज़र हैं, उन सब के साथ भी एक मीटिंग किया और उनको भी जो सिक्योरिटी डूज एंड डोंट्स हैं उसके बारे में अवगत कराया गया। अपने तरफ से वो सब भी वॉलंटियर्स का deployment कर रहे हैं और मुझे पूरा उम्मीद है कि ये Chhath Puja का जो अरेंजमेंट है अच्छी तरह से निकलेगा और मैं सभी को इस छठ के पावन पर्व का शुभकामनाएं देता
सर जिस तरीके से जहाँ खासकर महिलाएं वहाँ पे होती हैं तो उसको लेके क्या खास एहतियात बरता जा रहा है?
हूँ। इसमें लार्ज नंबर में महिलाएं और छठ घाट पे बच्चे भी आते हैं, तो हम इसमें अपना रास्तों में जो मोटरसाइकिल पेट्रोलिंग है वो भी लगा रहे हैं और जो छठ घाट जो बनाए जा रहे हैं उसमें भी हम इसका भी ध्यान रख रहे हैं कि उसमें कितना पानी भरेंगे ताकि किसी तरह कोई स्लिप होके भी कोई इंसिडेंट वगैरह ना हो पाए। और हम इसमें वुमेन स्टाफ का भी कंपोनेंट सफिशिएंट नंबर में डिप्लॉय कर रहे हैं।